क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए, यहाँ पे उन्होंने क्या दिया है, एंगल बी और ए दिया हुआ है, जबकि लाइन हमारे पास बी सी है। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, इसके तीनों कोनों से एंगल सी निकालना पड़ेगा, क्योंकि दो ही एंगल दिए हुए हैं और हमारे पास कुछ नहीं। क्या करना पड़ेगा देखिए, एंगल ए फाइव, बी फोर्टी फाइव, हमको फाइंड आउट करना है हमें। क्या गया हमारे पास one fifty equal to one eighty, angle C equal to, इसको एंगल लिख सकते equal to one eighty minus one fifty and angle C thirty degree. अब देखिए त्रिभुज ए बी सी बनाइए जिसमें बी सी सात सेंटीमीटर, यानी कि हम बी सी लेके उस पर एक तरफ बी पर हम फोर्टी फाइव का एंगल बना लेंगे और सी पर थर्टी डिग्री का एंगल बना लेंगे। फिर एक अन्य त्रिभुज की रचना कीजिए जो इसके चार बटा तीन हो। अब यहाँ ध्यान रखना है फोर अपॉन थ्री है ना। अब त्रिभुज बढ़ेगी, आपको ये भी ध्यान रखना है। करना क्या है, उसी तरह हमारे पास एक लाइन लेंगे हम बी सी, और बी पर हमने एंगल कितने डिग्री का बना बताया उन्होंने, फोर्टी फाइव का। यहाँ पर हम एंगल फोर्टी फाइव का कार से ही बना सकते हैं, डी से ही बना सकते हैं, तो आप कोई आपने वो, और यहाँ पे एंगल हमने थर्टी डिग्री का बनाना है। थर्टी डिग्री का एंगल सिक्स का हाफ होता है, कार से ही बना सकते हैं। ये हमारे पास ए पॉइंट आ जाएगा। इसी तरह यहाँ पे हमने क्या करना है, एक न्यून कोण बनाना, एंगल बनाना, और उसमें हमने फोर अपॉन थ्री है तो कितने कट लगाने, फोर, वन थ्री फोर। और जो डिनोमिनेटर में होता है, डिनोमिनेटर में क्या है, थ्री है, इसको वन टू और डिनोमिनेटर में क्या तो थ्री आगे क्या देना। इसका मतलब क्या है, हमारे triangle जो है वो आगे बढ़ेगी, triangle हमारी क्या होगी, आगे बढ़ेगी। तो लाइन को पहले एक्सटेंड कर ले। तो हमने क्या करना, अब सी थ्री के पैरेलल हमने फोर सी डैश, यहाँ पे सी डैश कोई पॉइंट आएगा, लाइन ऐसे खींच, और ए सी के पैरेलल हमने यहाँ पे ए डैश डैश लाइन और हमारी एक triangle जो
तो उसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, बी सी सात सेंटीमीटर लेनी है। कितनी लेनी है हमने, बी सी सात सेंटीमीटर लेनी है। और ये देखिए यहाँ पे बी और ये सी, बी और ये हमारे पास आ गया सी, ये हमने सेवन सेंटीमीटर ली। बच्चों फिर कह रहा हूँ स्टेप्स ऑफ construction, सी पर थर्टी डिग्री का एंगल बना देते हैं सबसे पहले, ये सिक्सटी, और अगर आप सिक्सटी की ही चाप को लंबा कर दोगे तो ये हमारे पास कितने का बन जाएगा, थर्टी का एंगल बन जाएगा। देखो मैंने बिल्कुल शार्प सी लाइन लगाई है और इसको आपने लाइन को आगे बढ़ा लेना है।
तो ये हमारे पास क्या आ गया, 30 डिग्री का एंगल सी पर बन गया। अब बच्चों हमने क्या करना, बी पर कितने डिग्री का एंगल बताया है, 45 का। देखिए 45 का एंगल कैसे बनाते हैं, मैं 60 से ही बना सकता हूँ। देखिए 45 का एंगल कैसे बनाऊंगा, देखो ये 60 है, इसकी लाइन को लंबा किया, यहाँ से मैंने 30 का एंगल बनाया, ठीक है। ये देखो ये 30 का एंगल आ जाएगा। इसको मैं डॉटेड में लूंगा क्योंकि मुझे 30 का नहीं चाहिए। और एक आर्क मैं यहाँ से 30 से और एक आर्क 60 से, ये मेरे पास 45 का एंगल ऐसे भी बन सकता है, शायद आपको आता भी हो बच्चों ये। और ये दोनों चापे यहाँ पे कट गई, ये मेरे पास क्या आ गया, ए, क्या आ गया मेरे पास ये, अब ए और triangle क्या बन गई मेरे पास, ए बी सी। और प्रोसेस वही है, दोबारा क्या करना मैंने यहाँ पे एक न्यून कोण बनाना, स्टेप्स ऑफ Construction फिर कह रहा हूँ लिखते रहना है। Draw line segment of B C 7 centimetre, make an angle of 45 and B and make an angle of 30 on C, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना, बी सी एल एक हम न्यून कोण बनाया और हमें बोला क्या है इन्होंने, 4/3। क्या करना है हमने, 4/3, तो 4 चापें लगानी है। हम यहाँ पे 4 चाप लगाएंगे। देखिए 4 आर्क हमने यहाँ पे ये देखिए ये लगा लेनी है। और नीचे क्या है, 3, तो तीसरी चाप को हमने मिलाना है, नाम दे देते हैं उसको B one, B two, B three, B four. और थर्ड जो आर्क है उसको हमने सी के साथ मिला देना। अब इससे हमें क्या पता लग रहा है कि हमारी Construction में ये triangle बड़ी बननी है, इंप्रूव होनी है, क्योंकि 4/3 एक से बड़ा होता है। इसको हमने आगे बढ़ा लिया और इस लाइन को भी हम आगे की ओर देखिए बढ़ा लेते हैं, ठीक है। अब हम, हमने क्या करना है, देखिए बी थ्री सी के पैरेलल हमने बी फोर सी डैश लेना है। क्या लेना है, बी फोर सी डैश, यानी कि इस वाली लाइन को आगे की तरफ हमने मूव करना है। दोनों तरीके से देखिए कैसे करेंगे हम। यहाँ पे हमने इसी प्रकार सेट स्क्वायर को फिक्स किया, ठीक है, और ऐसे मूव करना है हम। देखिए जैसे जैसे मूव करना उस हिसाब से हम इसको सेट स्क्वायर को एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा वहां पर चला जाएगा नहीं चला जाएगा। और उसके बाद देखिए हमने सेकंड वाला सेट स्क्वायर इसके बिल्कुल एडजॉइनिंग लगाया और अब इसको मूव किया राइट लेफ्ट हैंड से इस प्रकार मूव कर। आपको दोबारा देखिए समझ में आ रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ। आपने दोबारा इसको सेट किया यहाँ पे, ठीक, और दूसरे हाथ से आपने इसको फिक्स किया और इसको धीरे धीरे मूव कर दिया। हम यहाँ पर आगे बी फोर सी डैश, ठीक है, क्या आ गया हमारे पास बी फोर सी डैश। अब हमने क्या करना, ए सी के parallel A dash C dash लेके जानी है। क्या करना है, C A dash C dash A C के पैरेलल बनानी है। उसके ऊपर हमने देखिए उसी प्रकार तरीका वही ध्यान रखना है और अब इस हैंड को हमने मूव कर देना है। तो ये हमारे पास क्या बन गई, ए डैश सी डैश, और ए डैश सी डैश एक, A dash C dash B एक हमारी अभिष्ट त्रिभुज बन गई, ए डैश बी और C dash. Steps of construction में हम क्या लिखेंगे, हमने सी बी थ्री के समानांतर C dash B dash B four लिया और ए सी के समानांतर ए डैश सी डैश लिया, जिससे एक अभिष्ट त्रिभुज हमारी बन जाती है।